भाजपा के साथ रहिएगा तो राजा हरिश्चंद्र कहलाइएगा।
राबड़ी आवास पर सीबीआई की पूछताछ के बारे में पहले से जानते थे tejashwi yadav, किया बड़ा खुलासा। जी आपको बता दें कि सोमवार को दिन भर सीबीआई की पूछताछ के बाद लालू और राबड़ी समर्थकों के बीच माहौल काफी ही गर्म देखा गया। सीबीआई ने यह पूछताछ रेलवे की नौकरी के बदले जमीन देने के मामले में की थी। आपको बता दें कि इसी बीच tejashwi yadav ने एक बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा है कि उन्हें पहले से ही मालूम था कि ऐसा होने वाला है। दरअसल बिहार के deputy cm tejashwi yadav ने सीबीआई की रेड और बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी से पूछताछ पर इशारों ही इशारों में केंद्र सरकार पर तंज कस दिया है और तंज कसते हुए कहा है कि किसी को क्या तकलीफ है यह हम अच्छे से जानते हैं। जिस दिन से बिहार में महागठबंधन की सरकार बनी है उसी दिन यह इशारा मिल गया था कि आगे क्या कुछ होने वाला है, यह सब चलता ही रहेगा। साथ ही आपको बता दें कि tejashwi yadav ने कहा कि जिस दिन बिहार में हमारी सरकार बनी थी तभी मैंने बता दिया था कि आने वाले समय में यह सब होता रहेगा। आपको ज्ञात ही होगा कि कल राबड़ी आवास पर छा-, सीबीआई की छापेमारी पड़ी और वहां पूछताछ चल रही थी। उसके बाद आज मीसा भारती के यहाँ भी सीबीआई की पूछताछ चल रही थी। इसके बाद से लालू की बेटी रोहिणी आचार्य ने सिंगापुर से ही मोर्चा खोल दिया है। आपको बता दें कि lalu yadav से दिल्ली में सीबीआई की पूछताछ की खबर आते ही उनकी सिंगापुर में रहने वाली बेटी यानी कि रोहिणी आचार्य काफी भड़क गई हैं। उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि पापा को लगातार परेशान किया जा रहा है, अगर उन्हें कुछ हुआ तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगी। पापा को तंग कर रहे हैं, यह ठीक बात नहीं है, यह सब याद रखा जाएगा। समय बलवान होता है, उसमें बड़ी ताकत होती है, यह याद रखना होगा। पापा को जो लोग तंग कर रहे हैं, अगर उनके तंग करने के कारण उन्हें जरा भी परेशानी होगी तो दिल्ली की कुर्सी को हिला देंगे। अब बर्दाश्त करने की सीमा जवाब दे रही है। आपको बता दें कि रोहिणी आचार्य ने सिंगापुर से बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। सोमवार से मंगलवार के बीच रोहिणी आचार्य ने अपने ट्विटर हैंडल से एक के बाद एक करके कई ट्वीट किए हैं। एक ट्वीट में रोहिणी ने लिखा कि तुम छापा मारो, हम अपने कामों से जवाब देंगे। चाहे जितना तू मार ले छापा, जनता मारेगी 2024 में छापा। जन जन में दे दो यही संदेशा, लालू जी और तेजस्वी को कैद करने का भाजपा ने चाल चला है अंग्रेजी सत्ता के जैसा। तो आपको बता दें कि इस तरह से रोहिणी आचार्य भी लगातार बीजेपी वालों पर हमलावर हैं और साफ तौर से यह कहते हुए नजर आ रही हैं कि अगर इस पूरी घटना में उनके पिता को कुछ होता है तो वह दिल्ली की कुर्सी को हिला देंगी। साथ ही आपको बता दें कि जो छापेमारी हुई थी कल राबड़ी आवास पर और जो आज जो छापेमारी चल रही है, जो भी पूछताछ चल रही है, इस पूरे मामले को लेकर tejashwi yadav ने कहा है कि उनको पहले से ही इस बात का अंदाजा था कि CBI छापा मारेगी और केंद्र सरकार ऐसा काम करवाएगी। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे The India Top. धन्यवाद।